नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa. जैसे ही कोरोना काल खत्म हुआ वैसे ही बच्चों की जो प्रतियोगी परीक्षा है उसका दौर शुरू होने वाला है। जैसे कि आपको पता है कि किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए कितनी कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बच्चे बहुत मेहनत करते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, इसके बाद भी उनको सफलता नहीं मिल पाती है। तो इसकी क्या वजह हो सकती है, जबकि वो मेहनत तो पूरी कर रहे हैं। लोग कहते हैं ना कि मेहनत करने से सब कुछ मिलता है, तो जो बच्चे इतनी मेहनत कर रहे हैं उनको क्यों नहीं सफलता मिलती, क्यों उनको बार-बार कोई एग्ज़ाम देना पड़ता है तब भी वो उस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाते हैं। इसका कारण यह है कि उनकी जो किस्मत है, उनका जो लक है, वो उस समय उसका उनका साथ नहीं देता है। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप अपने लक को अच्छा बना सकते हैं, आप, आप, आप अपने लक को अपने फेवर में कर सकते हैं। मतलब कुछ ऐसी रेमेडीज़, कुछ ऐसे उपाय मैं बताने वाला हूँ जिससे आप अपने लक को अपने फेवर में कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। मान लीजिए आप जब किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उस समय कोई ऐसे प्रश्न है, कोई ऐसे सवाल है जिनको आप बार-बार करने पर भी वो याद नहीं हो रहे हैं या बार-बार करने के बाद भी उसको आप सॉल्व नहीं कर पाए। मान लीजिए कोई मैथ्स का क्वेश्चन है और बार-बार आप सॉल्व कर रहे हो लेकिन फिर भी उसका आंसर नहीं आ रहा है, या फिर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसको आप बार-बार लर्न कर रहे हो लेकिन वो लर्न नहीं हो रहा। तो अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो आपको क्या करना है कि आप चंदन लीजिए और चंदन को शिवलिंग पर लगा दीजिए। चंदन लेके चंदन को शिवलिंग पे लगाइए, पाँच से दस मिनट उसको शिवलिंग पे लगा रहने दीजिए। उसके बाद उस चंदन को में से थोड़ा सा लेकर आप अपने यहाँ पे मस्तक के जो बीच वाला भाग है, ब्रह्म भाग जिसको बोलते हैं, इस बीच वाले भाग में लगा लीजिए। और लगाने के बाद फिर उन्हीं क्वेश्चनों को जो आपसे नहीं बन रहे थे या उन क्वेश्चनों को लर्न कीजिए जो आपसे लर्न नहीं हो रहे थे, फिर देखिए कितनी जल्दी वो लर्न होते हैं। ठीक है, ये तो होगा पहला उपाय। दूसरा उपाय, आप मान लीजिए कोई सरकारी नौकरी के लिए कोई परीक्षा दे रहे हैं, यानी कोई सरकार से संबंधित ऐसा कोई, अ, कोई नौकरी है, कोई ऐसी प्रतियोगिता परीक्षा जिसको आप दे रहे हैं और बार-बार परीक्षा देने के बाद भी आप उसमें सफल नहीं हो रहे, यानी बहुत बार आपने उसको अटेम्प्ट किया लेकिन हर अटेम्प्ट में आप कुछ न कुछ नंबरों से रह जाते हो। लेकिन ध्यान रहे, ये उपाय उन लोग के लिए है जो मेहनत कर रहे हैं लेकिन सफलता नहीं मिल पा रही। बहुत लोग हैं सोच रहे हैं कि यार ये उपाय कर लेंगे तो हमको सफलता मिल जाए, ऐसा नहीं है। जो मेहनत कर रहे हैं इसके बाद भी उनको सफलता नहीं मिल पा रही, लक की वजह से, अपनी किस्मत की वजह से, ये उपाय उनके लिए है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको दो काली मिर्ची लेना है। काली, एक काली मिर्ची को आपको शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है और दूसरी काली मिर्च को अपने घर की जो चौखट है, यानी जो मेन गेट है आपका घर का, उसमें उस पर रखना है। और जब आप प्रतियोगी, प्रतियोगी परीक्षा के लिए जब घर से बाहर निकले तो अपने उल्टे पैर से उस काली मिर्च के ऊपर पैर रखने के बाद बाहर निकले, यानी कि उल्टा पैर कहाँ रखे, काली मिर्ची के ऊपर, और जो अपना सीधा पैर है वो बाहर निकाले, घर से बाहर निकाले। इस टाइप से आपको करना है। ध्यान रखें, दो काली मिर्ची लेना है, एक काली मिर्ची को आपको शिवलिंग पर चढ़ाना है और, और दूसरी काली मिर्च को आपको क्या करना है, दूसरी काली मिर्च को जो घर की चौखट है यानी घर का जो मेन गेट है उसके पास रखना है, उसके नीचे रखना है। और फिर उस पर जब आप परीक्षा देने के लिए जा रहे हो उस समय उस उस जो काली मिर्ची है उसके ऊपर अपना उल्टा पैर रखना है और सीधा पैर घर से बाहर निकालते हुए आपको निकल जाना है। अगर आप ऐसा करते हो तो इसमें हंड्रेड परसेंट सफलता मिलने के चांसेस बनते हैं। इसी से संबंधित मैं आपको दूसरा उपाय बताता हूँ कि अगर आप बार-बार परीक्षा देने के बाद, बार-बार अटेम्प्ट देने के बाद भी अगर सफलता प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, मतलब उस एग्ज़ाम को पास नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको एक दूसरा उपाय भी आप कर सकते हैं। उसमें क्या करना है आपको कि जो भी आप, जिस दिन भी आपकी परीक्षा हो उससे पहले जो सोमवार आता है, मान लीजिए आपका जिस दिन भी पेपर हो रहा है उसके एक दिन पहले सोमवार आ रहा हो या उसी दिन सोमवार आ रहा हो या उसके पहले जो भी सोमवार आ रहा है, परीक्षा से पहले जो भी आपका सोमवार आ रहा हो उस सोमवार को ये उपाय करना है आपको। करना क्या रहेगा कि उस दिन आपको माता त्रिपुरा सुंदरी का नाम लेते हुए यानी उनका स्मरण करते हुए आपको उत्तर दिशा की ओर मुंह करना है। उत्तर दिशा की ओर मुंह करने के बाद आपके जो दोनों हाथ हैं उन दोनों हाथों में दो कलश लेना है। दोनों कलश में आप कलश किसी का भी ले सकते हैं, आप तांबे का ले सकते हैं, पीतल का ले सकते हैं या फिर मिट्टी का ले सकते हैं, जिस जिसमें भी आपको लेना ले सकते हैं। दोनों हाथों में कलश लेकर उसमें आप गन्ने का रस भर देंगे। गन्ने का रस भर के आप दोनों हाथों से ऐसे करके आप शिवलिंग के ऊपर अभिषेक करेंगे। इस प्रकार से अगर आप अभिषेक करते हैं और साथ में एक बात को और ध्यान देना है कि आपको इसके साथ साथ अपना नाम और गोत्र का नाम भी लेना है और साथ में ही अपनी मनोकामना जो है जिस लिए आपने ये उपाय कर रहे हो उस मनोकामना को भी अपने मस्तक में अपने अंदर याद करते रहना, अपने अपने अंदर चलते रहने देना है। ऐसा करते हुए आप उसका अभिषेक करिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो इस मनोकामना को पूरे होने में टाइम नहीं लगेगा, बहुत जल्दी आपकी ये मनोकामना पूर्ण होगी। आशा करता हूँ कि इन तीनों उपाय से भगवान शिव आप पे प्रसन्न होंगे और आपका जो मनवांछित फल है उसकी प्राप्ति आपको अवश्य होगी। अगर आपको इसकी प्राप्ति होती है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ, तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।